हेलो दोस्तों मैं हुह आज हम कर'tे र यंवाले या फिर तो इसडिक वेस्ट तो आप सबस्पर बात करते हैं आधने वालों के नीचल कुछ ऐसा होता है कि बहुत जल्दी friends बना लेते हैं वही हम बात करते हैं S name वाली तो वह friends जल्दी नहीं बनाते क्योंकि वह जल्दी किसी पर trust नहीं करते लेकिन एक बार किसी पर trust कर लिया तो फिर lifetime उस पर भरोसा करते हैं आर्नेम वाले दिल जीतने में होते हैं expert वहीं S name वाले जादा try नहीं करते किसी का दिल जीतने का ज्यादा close नहीं आते जब तक उसे वो पुरी तरह जान नहीं लेते बात करते हैं इनकी career की तो दोनों ही अपने career में काफी आगे जाते हैं ये काफी hard work करते हैं smart work करते हैं आर्नेम वाले S name वाले hard work के साथ साथी कभी-कभी ये पीछे रह जाते हैं किसी चीज़ पर क्योंकि time to time इनको motivations की जरूत होती है R name वालों की बात करने तो आर्नेम वाले खुद को ही motivate करते हैं, आर्नेम वाले थोड़े साथी होते हैं बट इनके स्वार्ट से किसी को कोई दिक्कत नहीं होती, यानि किसी का लॉस नहीं होता। S name वाले दूसरे की सिंदेगी बनाने में आगे रहते हैं। वो अपनी life को थोड़ा से पीछे कर देंगे, लेकिन किसी और की मदद जरूर करें। अब बात करते हैं इनकी love life की, तो R name वाले प्यार के मामले में काफी लगी होते हैं। S name वाले थोड़े से लगी, इनका दिर काफी बार टोड़ता है क्योंकि ये जल्दी किसी पर ही भरुसा कर लेते हैं। ये प्यार में टेस्ट नहीं लेते हैं, और टेस्ट लेने के बाद ही अपना life पाड़ना चूनते हैं। तो दोस्तों अब आप डिसाइड केजिए कि कैसे है R और S name वाले और कौन है बहदर। कमें चेक्रण में जरूर लिखना है, थैंक यो सो मच, लव्यो रूस्तों।